Hello friends, welcome to my channel Madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ super tasty veg biryani recipe share कर रही हूँ। इस तरीके से जब आप Veg briyani बनाएंगे ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी और एकदम खिली खिली बिरयानी बनकर तैयार होगी, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें एक गिलास गर्म पानी डालेंगे और इसमें एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और नमक को पानी में मिला लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा, हमने ये एक कप न्यूट्रेला ली है और इनको भी पानी में डालेंगे और अब न्यूट्रेला को एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी के साथ और इनको ढककर हम 10 मिनट के लिए रख देंगे फूलने के लिए। और 10 मिनट के बाद देखिएगा न्यूट्रेला अच्छे से फूल गई है। ये देखिएगा न्यूट्रेला बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसको दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेंगे और उसके बाद इसके सारे पानी को हम अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने इनको अच्छे से तीन से चार बार धो लिया है और अब इस तरीके से ये देखिएगा प्रेस करते हुए हम इनके सारे पानी को निकाल देंगे। तो इसी तरीके से हम बाकी की न्यूट्रेला को भी इसी तरीके से निचोड़ लेंगे। और अब एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे और उसमें न्यूट्रेला को डालेंगे और इसी के साथ हम इसमें एक कप कटा हुआ गाजर डालेंगे। सब्जियां आप अपनी मनपसंद की कोई भी ले सकते हैं। एक कप मैंने यहाँ पर ये गोभी ली है, इसको भी डालेंगे। एक कप ही मैंने यहाँ पर ये बीन्स लिए हैं। तो यहाँ पर देखिएगा पहले मैंने सभी सब्जियों को अच्छे से धो लिया और उसके बाद काट लिया है। और यहाँ पर आधा कप हम फ्रेश मटर लेंगे, आप चाहें तो फ्रोजन भी ले सकते हैं। और सब्जियों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा भी सकते हैं। अगर आपको कोई सब्जी नहीं मिल रही है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें दो चम्मच भरकर अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे और एक चम्मच ग्रेट करी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है बिरयानी में। दो चम्मच भरकर डालेंगे हम इसमें बिरयानी मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर डालेंगे, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। तो आपको जितना नमक बिरयानी में डालना है इसी टाइम पर डाल दीजिए। मैं यहाँ पर दो चम्मच नमक डाल रही हूँ। और ये मैंने 100 ग्राम दही लिया है। दही हमें फ्रेश लेना है, ज़्यादा खट्टा दही नहीं होना चाहिए। और साथ ही में एक मुट्ठी हम इसमें धनिया और पुदीना के पत्ते डालेंगे और दो चम्मच हम इसमें देसी घी डालेंगे। तो हमें यहाँ पर देसी घी ही डालना है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब सभी चीज़ों को हम देखिएगा इस तरीके से हाथों से मिलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। तो सभी मसालों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है सब्जियों के साथ। इस तरीके से जब आप Veg briyani बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। और अब देखिएगा सभी मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो गए हैं। सब्जियों के ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से मसालों की कोटिंग हो गई है। तो चलिए अब इसको हम आधा घंटे के लिए ढककर रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। और ये हमने एक किलो बिरयानी राइस लिए हैं और इनको हमने तीन से चार बार बहुत ही अच्छी तरीके से देखिएगा हाथों से रगड़ रगड़ कर धो लिया है। तो अब इनको भी हम आधा घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। तो चलिए हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी हमें इतना डालना है कि चावल अच्छे से डूब जाए।
और अब देखिएगा सब्जियों को रखे हुए भी आधा घंटा हो गया है तो यहाँ पर हमने गैस पर एक कुकर रख लिया है और उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालकर उसको अच्छे से गर्म कर लिया है। तो यहाँ पर ये हमने चार मीडियम साइज़ की प्याज को देखिएगा इस तरीके से पतला पतला स्लाइसों में कट कर लिया है। तो चलिए इनको भी अब कुकर में डाल देंगे। और अब मीडियम फ्लेम पर हम देखिएगा प्याज को इस तरीके से चलाते हुए भूनेंगे। प्याज को हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है, जब तक कि उस पर एक अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए, जब तक हम प्याज को भूनेंगे। तो जब तक देखिएगा प्याज हमारी भून रही है, हम दूसरी तरफ़ गैस पर एक और भगोना रख लेंगे और उसमें तीन से चार लीटर पानी डालकर उसमें दो चम्मच नमक डालेंगे, तीन से चार लौंग डाल देंगे। एक चम्मच जीरा डालेंगे, दो हरी इलायची डालेंगे, एक चम्मच सौंफ डालेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और साथ ही में तीन से चार हरी मिर्च डाल देंगे, तीन से चार तेज पत्ता डालेंगे, एक बड़ी इलायची डालेंगे और अच्छे से एक बार सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। नमक आप इसमें इतना डालें जिससे कि जो पानी है वो हल्का हल्का नमकीन लगे, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। और साथ में एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। और दूसरी तरफ़ देखिएगा, प्याज भी हमारी हल्की हल्की भुनने लग गई है और यहाँ पर प्याज में बहुत ही अच्छा सा एक गोल्डन कलर आ गया है। तो अभी हम इसमें से आधा प्याज को निकाल लेंगे और आधा प्याज कुकर में ही रहने देंगे। और कुकर में जो प्याज है उसको देखिएगा हम इस तरीके से किनारों से साइड में कर देंगे। और अब इसमें हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच जीरा लिया है, एक चम्मच सौंफ ली है, पंद्रह से बीस काली मिर्च ली है, एक चक्रफूल लिया है, एक टुकड़ा मैंने यहाँ पर जावित्री का लिया है, एक दालचीनी का पीस लिया है, बड़ी इलायची ली है, लौंग ली है और हरी इलायची ली है। इन सभी को डाल देंगे और अच्छे से सभी मसालों को चलाते हुए हम एक मिनट के लिए भूनेंगे। साथ में दो से तीन तेज पत्ता भी डालेंगे और सभी मसालों को एक मिनट के लिए भूनेंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो तेल के अंदर तक अच्छे से चला जाए। और फिर हम इसमें मैरिनेट करी हुई सब्ज़ियाँ डालकर उनको अच्छे से भूनेंगे। शुरू में हम इन्हें हाई फ्लेम पर भूनेंगे। तो इसी तरीके से देखिएगा सभी सब्जियों को चलाते हुए हम हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए भूनेंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू लो कर देंगे और फिर दस मिनट के लिए भूनेंगे। और दूसरी तरफ़ देखिएगा हमने जो चावलों का पानी रखा है उसमें भी अच्छा सा उबाल आ गया है। ये देखिएगा इसमें बहुत ही अच्छा उबाल आ गया है। तो इस टाइम पर अब हम इसमें भीगे हुए चावल भी ऐड कर देंगे। और अब देखिएगा इस तरीके से हम चावलों को एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और हल्के हाथों से ही हमें मिक्स करेंगे। चावलों को हमें यहाँ पर लगभग 80 परसेंट तक पकाना है और पाँच मिनट में ये 80 परसेंट तक पककर तैयार हो जाएँगे। तो यहाँ पर देखिएगा चावल जो है हमारे 80 परसेंट तक पक चुके हैं। ये देखिएगा जब हम इस तरीके से इसको तोड़ेंगे तो आराम से इसके दो पीस हो रहे हैं। बस इतना ही हमें इनको पकाना है। तो चलिए अब गैस की फ्लेम बंद कर कर इनके पानी को निकाल देंगे और चावलों को एक बर्तन में निकाल लेंगे। दूसरी तरफ़ देखिएगा सब्ज़ी को भूनते हुए भी लगभग 10 मिनट हो गए हैं और सब्ज़ियाँ भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गई हैं। तो चलिए गैस की फ्लेम अब ऑफ़ कर देंगे। तो यहाँ पर देखिएगा गैस पर हमने एक पुराना सा तवा रख लिया है और तवे के ऊपर एक बड़ा सा बर्तन रख लेंगे। तो हमने ये वही बर्तन रखा है जिसमें हमने चावल पकाए हैं और भगोने में हमने थोड़ा सा चावल का पानी डाल दिया है। जब हमने चावलों में से पानी को निकाला था तो थोड़ा पानी बचा लिया था और अब हम इसमें भुनी हुई सब्ज़ियाँ डाल देंगे। तो हमने इसमें पानी इसलिए डाला है ताकि जो सब्ज़ियाँ हैं वो नीचे लगे ना। तो देखिएगा पहले हम इस तरीके से इसमें नीचे सब्जियों की एक लेयर बनाएँगे।
और अब एक लेयर हम यहाँ पर चावल की लगाएँगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमें अच्छे से चावल की लेयर लगानी है ताकि जो सब्ज़ियाँ हैं अच्छे से ढक जाएँ। ऊपर से थोड़ा बिरयानी मसाला डालेंगे, थोड़ा सा फ्राई करा हुआ प्याज डालेंगे, थोड़े से धनिया और पुदीना के पत्ते डालेंगे। और यहाँ पर ये मैंने थोड़ा सा कटा हुआ पनीर ले लिया है। आपके पास पनीर हो तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बिरयानी में। और इसमें बहुत ही अच्छा लुक देने के लिए, एकदम मार्केट जैसा लुक देने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा फ़ूड कलर डाल रही हूँ। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको पूरी तरीके से स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे जो बिरयानी में बहुत ही अच्छा लुक आता है। और ऊपर से हम इसमें थोड़ा थोड़ा देसी घी भी डालेंगे। देसी घी आप ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है बिरयानी में और बिरयानी एकदम खिली खिली बनकर तैयार होती है। और अब हम फिर से एक लेयर सब्जियों की बिछाएँगे। तो फ्रेंड्स, जब भी आपके यहाँ पर कोई गेस्ट आने वाले हों या कोई स्पेशल ओकेजन हो, आप ये बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और जो भी ये बिरयानी खाएँगे ना, आपकी ज़रूर तारीफ़ करेंगे और आपसे पूछेंगे ज़रूर कि आपने इसको कैसे बनाया है। तो चलिए यहाँ पर हमने चावलों की भी एक और लेयर लगा दी है और अब ऊपर से हम इसमें फिर से फ्राई करा हुआ प्याज डालेंगे, थोड़ा सा बिरयानी मसाला डालेंगे, फिर से थोड़ा सा पनीर ऐड करेंगे, धनिया पुदीना के पत्ते डालेंगे, देसी घी डालेंगे और थोड़ा सा फ़ूड कलर डालेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा सेम प्रोसेस के साथ हमने फाइनल लेयर भी लगाकर तैयार कर ली है। ऊपर से एक चम्मच देसी घी डालेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा बिरयानी में हमने दो से तीन बूंद केवड़ा वाटर भी डाल दिया है और अब हम इसको ढककर 20 से 25 मिनट के लिए पकाएँगे लो फ्लेम पर और ऊपर से कोई भारी चीज रख देंगे ताकि इसकी जो गैस है वो ना निकले। और 20 से 25 मिनट के बाद ये देखिएगा, वाह, हमारी सुपर टेस्टी Veg briyani बनकर एकदम तैयार है। ये देखिएगा कितनी खिली खिली बनकर तैयार हुई है। चावल का एक एक दाना बिल्कुल अलग हो रहा है और बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरीके से बहुत ही आसान तरीके से सुपर टेस्टी Veg briyani अपने घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। जब इस तरीके से आप घर पर ही ये Veg briyani बनाएँगे ना, तो हमेशा के लिए होटल और रेस्टोरेंट से बिरयानी लाना हमेशा के लिए भूल ही जाएँगे, ये तो मेरी ही गारंटी है। बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है, आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अब गर्मा गर्म इसको सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई वेज dum briyani recipe थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो चैनल पर पहली बार आए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Thank you.